गांधी सेतु का पस्मी लेन कब री ओपेन होगा या कहिए तो गांधी सेतु के पस्मी लेन का उदगाटन कब होगा तो कोईलवर पूल पर कब हम जा आपाएंगे या कहिए तो उसका इनोग्रेशन कब होगा वहीं कोश्टी महा सेतु पर कब से ट्रेन आम लोगों के लिए चलने लगेगी इन सभी सवालों का हम इस वीडियो में एक एक करके आपको जवाब देने जा रहे हैं बस कुछ मिनट के इस वीडियो में आप हमारे साथ बने रहे हैं सबसे पहले आपको बता दें कि अब भागलपूर जिले में एक और गंगापूल का जो अधीश सूचना ज जारी हो गया है उसका काम शुरू होने वाला है तीन वर्सों में उसका काम पूरा होगा ऐसा सरकार का कहना है या ऐसा ऑनुमानित है पूरा कब होगा यह तो आने वाला वक्त बार जैसा कि पिछले वीडियो में हमने बताया है आपको कि गंगा नदी पर कितने पूल बन रह जिसमें कई लोग पूह रहे हैं कि कई पूलों को आपने छोड़ दिया है जैसे बकसर का पूल है तो उसको हमने इसलिए छोड़ा कि उसके दूसरे तरफ में उत्तरपदेश है और बिहार में सीधा-सीधा लगा हुआ जितने पूल है उन सभी को हमने इसमें लिया है जिसमें जो जो दो तीन पूले छूटा है उसके बारे में मैं बता दे रहा हूं आपको सेरपूर और दिगवारा के बीच में जो दिगा पूल के उस तरफ में एक और पूल बनेगा जो पटना रिंग रोड का हिस्सा है वो छूटा है क्योंकि उसकी अधिसुचना हमने कहीं देखा न वो राजंदर पूल के बाद एक और पूल बनना है जिसको इस्पेसल नितिन गड़करी ने जो डिस्टेंस के हिसाब से गंगा पर पूल बनने का आदेश होता है केंदर सरकार का एक गाइडलाइन है उसको इस्पेसली उस पूल के लिए मोडिफाई किया गया तब उस पू को हम ले करके उसमें दिखाएंगे कि कोन-कोन पूल बन रहा है इससे पहले हमने कोशी महासेतु को लेकर भी एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने बताया था कि वहां जो रेलवे लाइन है उस पर दिन रात काम हो रहा है लगातार काम हो रहा है जबकि लॉक्डाउन है फि आपको लगे हाथ ये भी बताते है कि इन प्रवाय दे दिया है जैसा रेलवे का कहना है और जैसा वहां सूचना हमें मिला है कि आठ अगस्त को पी एम मोधी वीडियो कॉनफरेंसिंग के जर्ये इस महासेतु का इन्योगरेशन करेंगे इसका इन्योगरेशन करेंगे उसके ट्रेंज चलने लगेगी तो आपको लगे हाथ ये भी बताते है कि इन दो पूलों का भी कोईलवर पूल और महात्मा गांधी सेतु का भी लोग चर्चा कर रहे हैं या ऐसा उमीद है कि इसी दिन आठ अगस्त को ही वीडियो कॉनफरेंसिंग के जर्ये ही पी एम मोधी इसक पूस्किल से मिलता है आप अभी देखेंगा योध्या में राम मंदिर का सिलान्या सोना उसके लिए पीम मोधी से वक्त मांगा गया दो डेट उन्हें दिया गया है जिसमें पांच अगस्त का जैदा चर्चा है तो अभी कंफर्मेशन पीमो से नहीं आया उसके लिए लेकि अगर इसमें कुछ आगे पीछे होता तो एकात दिन आगे पीछे होगा आपको ये समझ लीजे तो पूरी तरह से कंफर्म ही है कि 8 अगस्त को इन तीनों पूलों का इनोग्रेशन पीम मोधी करेंगे और राज से वीडियो कॉन्फरेंसिंग पर ही मुख्यमंतिर नितीश होंगे और साथ में जो सड़क परिवहन मंत्राला है वो भी बिहार सरकार का या केंदर सरकार का वो भी इस वीडियो कॉन्फरेंसिंग में सामील होगा लेकिन यह पस्ट है इससे पहले हमने ये भी पूछा था आप लोगों से कि इसका इनोगरेशन कोन करेंगे गांदीश जेतुखा तो अब इसका भी सीन किलियर हो गया कि प्यम मोधी ही इसका इनोगरेशन करने वाले हैं क्योंकि केंदर सरकार का ही योजना है और दो यो यह से में असपष्ट है कि जिस दिन भी होगा ये तीनों पूल एक साथ इनोग्रेट होंगे और 8 अगस्त अगर डेट मिल गया है तो समझ लीजिए ये खुशी की खबर है लड़ू भांट लीजिए और ट्रक वाले लोग जो लगातार पूछ रहे हैं कि भईया कब खुलवाओगे तो आपके लिए जबाब है और हम इसे पहले आपको बता चुके ह कि गांधी सेटु की जो capability है एक पाय का जो strength है वो लगवग 600 टन है जो इसका security test हुआ है उसमें पता चला है तो अगर आपको इस पूल पर ट्रक चलानी की अनुमती नहीं मिलती है तो ट्रक association को चाहिए कि सरकार से बात करे और अपने लिए अनुमती जारी करवाए और लग सारी वाहनों को चलने के लिए मना किया गया है ऐसे मैं मानता हूं कि कुछ ही पूल है जिस पर से आप गंगा पार कर सकते हैं और ऐसे में बहुत देर तक वहां ट्रकों का लाइन होता है जिसमें दिन दिन भर ट्रक मालिकों को ट्रक खड़ा रखना होता है ऐसे में बहुत आवियान चल रहा है जिसका नाम है गांधी सेतु बचाओ इसका एक डिटेल वीडियो आप नीचे हमारे वीडियो सेक्शन में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा इसका डॉक्टर मिर्नाल सुत्रधार है और वो कहते हैं कि जब तक गांधी सेतु के पैरलल एक और ब्रिज न बन जाए तब तक पूर्वी लेन को नहीं तोड़ा जाए दोनों ही लेन को चलने के लिए या आवागबन के लिए खुला रखा जाए ताकि इस रोड पर जो लोग फसते हैं या जो गारियां फसती है उसमें जो फ्यूल जलता है वो भी सरकार का नुकसान है जो लोग फसत पूरे साल भर में एक गांधी सेतु बनाया जा सकता है ऐसा डॉक्टर मिनाल कहते हैं इसलिए हम आप तमाम लोगों को कहेंगे कि जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं आप गांधी सेतु बचाओ अभियान में जाकरके अपने आपको जोड़े या फिर आप जिस भी प्लेटफॉर्म पर जाते हैं हैस्टाइग डाल करके हैस्टाइग डालिए जो इसा क्रोस का साइन होता हैस्टाइग डाल करके जहां भी पोस्ट डालते हैं उसमें गांधी सेतु बचाओ लिख करके अपनी बात को सरकार के लिए रखें चाब ट्वीटर हो फेस्बूक हो इस वीडियो को आप उन सभी प्लेटफॉर्म पर सेयर करें आप चाहते हैं अगर ट्वीटर हैंडल को यूज करते हैं तो ट्वीटर पर उसके लिंक को सेयर करके सरकार से पूछें या कहें कि इस पूल को तब तक नहीं तोड़ा जाए जब तक इसके समाना तर एक और पू पर हमारे साथ बने रह सकते हैं वहीं अगर आप हमें फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे इस पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद